नमस्कार आप सभी को, मैं लाया हूं रेलवे की एक नई भर्ती। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था, रेलवे करेगा एक लाख लोगों की भर्ती। अब कल ही उसी का एक नोटिफिकेशन निकला है जिसमें बत्तीस हजार लोगों की भर्ती की जाएगी। तो ये बत्तीस हजार की जो भर्ती की जाएगी ये जनरल ड्यूटी है, जिसे हम कहते हैं NTPC. इसमें ग्रेजुएशन वाले और ट्वेल्थ क्लास वाले ही लिए जाएंगे। इनको किसी भी पोस्ट पर लगाया जा सकता है। ये डिपेंड करता है कि आप किस पोस्ट को फिल करते हो। आइए चलते हैं भर्ती की जानकारी के लिए। मैं आपको प्रत्येक जानकारी दूंगा और मैं आपको वो बुक बताऊंगा जिनसे आप इस Exam को क्लियर कर पाओगे, इसीलिए मेरे साथ अंत तक बने रहिए। तो रेलवे में निकली है ये बत्तीस हजार पोस्ट। पोस्ट है आपकी बत्तीस हजार, बहुत ज्यादा पोस्ट है रेलवे में। अब मैं आपको बताता हूं सबसे पहले सैलरी। इन सैलरी क्या मिलेगी? सैलरी मिलेगी जो आपकी मिलेगी पैंतालीस हजार से लेकर अड़तालीस हजार के आसपास सैलरी आपको मिलेगी। तो अब इस फॉर्म को कौन-कौन भर सकता है? इस फॉर्म को भर सकते हैं भैया ट्वेल्थ वाले और ग्रेजुएशन वाले, यानी कि बीए पास। ठीक है, अब मैं आपको बता दूं जो ग्रेजुएट ट्वेल्थ लेवल की वैकेंसीज हैं वो कौन-कौन सी हैं। क्लर्क, ठीक है, क्लर्क के बाद account clerk, clerk, account clerk, time keeper, इसके बाद है ट्रेन क्लर्क, इसके बाद है टिकट क्लर्क। ये ट्वेल्थ लेवल की वैकेंसी है जो मैंने आपको बताई है, इनको आप भर सकते हो बिल्कुल आराम से। अब चलते हैं ग्रेजुएशन की तरफ। ग्रेजुएशन में भी पांच पोस्ट हैं, उनको भी आप इसी तरीके से भर सकते हो। बस इनमें असिस्ट, इसमें मैं आपको बता देता हूं, देखिए गुड्स गार्ड, गुड्स गार्ड, इसके बाद सीनियर क्लर्क, ठीक है, इसके बाद सी स्टेशन मास्टर, इसको बहुत ज्यादा पसंद करते हैं लोग, इसके फॉर्म सबसे ज्यादा भरे जाते हैं। इसके बाद सीनियर टाइम मैनेजर, और सीनियर क्लर्क, सीनियर क्लर्क मैंने आपको बता दी, मतलब लगभग लगभग सीनियर असिस्टेंट क्लर्क, इस तरीके से आप भर सकते हो। अब जो मेन मुद्दे की बात है वो मैं आपको बता दूं एज के बारे में। दोनों की एज समान है, 18 से लेकर 33 साल। ट्वेल्थ की भी यही है और ग्रेजुएशन की भी यही है, 18 से 33। इसमें आपको 3 साल की छूट मिल जाएगी, ठीक है, 3 साल की छूट मिलेगी। अब जो सबसे ज्यादा असल, फीस बता देता हूं मैं आपको। फीस, फीस में आपकी जनरल की रहेगी 500 रुपए, बाकी फीमेल, एसटी, एससी जितने भी हैं सबके लिए 250। केवल जनरल लड़कों की जो फीस है वो 500 है, जनरल लड़कों की फीस। उसके बाद सबकी फीस जो रहेगी आपकी एसटी, एससी और फीमेल वगैरह, उनकी 250 रुपए फीस रहेगी। अब इसके बाद मैं आपको बता देता हूं आपका Exam जो सबसे ज्यादा मुख्य है, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, उसको मैं आपको बता देता हूं। Exam, इस Exam के लिए मैं आपको बुक बताऊंगा और इन्हीं बुक को ले आना, इनसे आपका Exam क्लियर हो जाएगा। तो पहला पेपर होगा जिसे हम कहते हैं tier one, first paper. First paper, first paper में क्या होगा आपका, जीके होगी भैया 40 नंबर की, रीजनिंग होगी 40 मार्क्स, इसके बाद रीजनिंग होगी आपकी 30 मार्क्स, मैथ होगा आपका 30 मार्क्स, टोटल होंगे आपके 100 मार्क्स। इसके बाद टोटल आपके 100 मार्क्स। इसके बाद मैं आपको बता दूं ये पेपर फर्स्ट है। अगर आपका पेपर फर्स्ट क्लियर होता है, पेपर फर्स्ट क्लियर होता है, तब आप सेकंड पेपर दे पाएंगे। असली मसला सेकंड पेपर का है। सेकंड पेपर के बारे में भी बता दूं मैं, जीके, जीके जो आएगी वो आएगी 50 मार्क्स की, और मैथ 35 और रीजनिंग 35 मार्क्स। टोटल क्वेश्चन 120, टोटल क्वेश्चन 120, टोटल मार्क्स क्वेश्चन भी 120, मार्क्स भी 120, और टाइम रहेगा आपका 90 मिनट। ठीक है भाई, इसमें भी 90 मिनट ही है भैया दोनों का। लेकिन जब आप इस पेपर को क्लियर कर लोगे तब आप इस टायर टू।
को क्लियर कर पाओगे, टायर टू को दे पाओगे। इस पेपर का सेकंड पेपर से कोई संबंध नहीं है। इसके बाद अब मैंने आपको लगभग लगभग सारी बातें बता दी हैं। अब आ जाते हैं बुक के मसले पे। असली मसला हमारा बुक है कि आप घर पर बैठकर तैयारी कैसे कर सकते हो। तो मैं आपको बुक बता दूं, जीके की बता देता हूं मैं आपको। सबके पास होगी लूसेंट। लूसेंट के बारे में सब जानते हैं, ठीक है, लूसेंट के बारे में सब जानते हैं, लेकिन किरण पब्लिकेशन के बारे में कोई नहीं जानता। किरण, किरण की ले लीजिए आप, ठीक है, किरण, किरण के नाम से आती है, जिसमें साढ़े चौदह हजार क्वेश्चन आते हैं, लेटेस्ट पब्लिकेशन है भैया, उसको ले आना, ठीक है। इसके बाद एक बुक और आती है S S C, S S C सामान्य ज्ञान के नाम से, सामान्य ज्ञान, ठीक है, आप उसको ले सकते हो जीके के लिए। इसके बाद मैं आपको एक बुक और बता देता हूं, उसका नाम है एनसीईआरटी, एनसीईआरटी, एनसीईआरटी सामान्य अध्ययन, सामान्य अध्ययन, ठीक है, एनसीईआरटी सामान्य अध्ययन ट्वेल्थ लेवल तक की होती है ये, ठीक है। अब जो ये Exam है आपका, दोनों ट्वेल्थ लेवल तक के आएंगे भैया, ठीक है। इसके बाद ये बुक मैंने बता दी जीके की। अब करंट अफेयर की बता देता हूं, इसमें स्पीडी की आप यूज कर सकते हो, स्पीडी की करंट अफेयर। मैथ के बारे में आपको सबको पता ही है, आर एस यादव का मैथ। और रीजनिंग, आप रीजनिंग की अगर आपको तैयारी करनी है तो रीजनिंग के बारे में सबसे बेस्ट बुक मैं आपको बता दूं, फिलहाल की डेट में लूसेंट की रीजनिंग आप यूज कर सकते हो। लूसेंट की रीजनिंग ही ज्यादातर रेलवे में पूछी जाती है। और मैं आपको एक बात बता दूं, रेलवे का Syllabus ऐसा Syllabus है जो Syllabus टू Syllabus पूछा जाता है, मतलब जो आपको बताया जाएगा वो ही आपसे पूछा जाएगा, बेफालतू की चीजें आपसे नहीं पूछी जाएंगी। इस तरीके से आप इन Books की तैयारी कर सकते हो, ठीक है। बस यही जानकारी थी और आप अच्छे से तैयारी करें। I hope मेरी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर मैंने आपको दिल से बताया है तो प्लीज जरूर लाइक करें इस वीडियो को, और हमारी अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे आपके पास नोटिफिकेशन आते रहें। और किसी का कोई डाउट हो बुक से रिलेटेड तो वो हमारे पास कमेंट भी कर सकता है। कमेंट करने से आपका, आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा। मैं हर कमेंट का जवाब देता हूं। और सब्सक्राइब जरूर करें भैया, क्योंकि सब्सक्राइब करने से मैं आपके पास नई-नई नौकरियों की अपडेट लाता रहूंगा और आपको Exam के बारे में बताता रहूंगा। और आपसे खासकर एक निवेदन और है, जरूर इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और इंस्टा और फेसबुक पर जरूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार।